हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. आज हम बात करने आए हैं महाराष्ट्र सीईटी एग्जाम के बारे में। महाराष्ट्र में बीएससी नर्सिंग कोर्स में एडमिशन के लिए कॉमन एंट्रेंस टेस्ट यानी सीईटी के नाम से एक एंट्रेंस एग्जाम लिया जाता है। तो महाराष्ट्र से बीएससी नर्सिंग कोर्स कैसे करें, बीएससी नर्सिंग कोर्स में एडमिशन का क्या प्रोसीजर है और MH CET एग्जाम कैसे होता है, उसका पेपर पैटर्न, सिलेबस, इस पर मैं कंप्लीट डिटेल आपको देने वाला हूं। हम यहाँ कॉलेज की भी बात करेंगे, कॉलेज प्राइवेट और गवर्नमेंट कितने हैं, उनमें कैसे एडमिशन होगा, क्या कट ऑफ रहेगी, कैसे प्रिपरेशन करें, एक बेस्ट और टॉप कॉलेज में सिलेक्शन कैसे लें। देखिएगा बच्चों, ट्वेल्थ बायो के जो स्टूडेंट है वो बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं। गर्ल्स एंड बॉयज दोनों ही मेरे दोस्तों बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए एलिजिबल है। महाराष्ट्र में एक बोर्ड बना हुआ है और उस बोर्ड का नाम है MH CET board. ये आपके सामने है, ये हमारे महाराष्ट्र का देख सकते हैं state common entrance test cell, government of Maharashtra. ये मेरे दोस्तों वो एंट्रेंस सेल है जो MH BSc NURSING CET इस एग्जाम को कंडक्ट करवाता है। अब इसके, अ, MH CET के फॉर्म कब आते हैं, देखिए MH CET के फॉर्म अगर हम बात करें 2024 की, तो इसके फॉर्म आएंगे अप्रैल या मई में। तो इसलिए आपको अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट करनी पड़ेगी। अगर आप बीएससी नर्सिंग के गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको बच्चों तैयारी करनी पड़ेगी एंट्रेंस एग्जाम की, और उस एंट्रेंस एग्जाम का जो पैटर्न है वो ये रहेगा। देखिए आप उस एंट्रेंस एग्जाम में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश और नर्सिंग एप्टीट्यूड, ये टोटल 5 सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, है ना। अगर हम बात करें फिजिक्स की 20 question, chemistry 20 question, biology 20 question, nursing aptitude 20 और इंग्लिश भी 20। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होंगे बच्चों, तो 100 क्वेश्चन होंगे और मार्क्स भी कितने होंगे, 100 होंगे, है ना। तो ये आपका एग्जाम होने वाला है दोस्तों MH CET का। अब जो ये एग्जाम होगा इसमें सिलेबस क्या रहेगा, तो इसमें सिलेबस बच्चों 11th और 12th NCERT के अकॉर्डिंग रहने वाला है। और NCERT का बच्चों अभी जो रिड्यूस सिलेबस आया है, बहुत सारे टॉपिक हटा दिए हैं, तो वही सिलेबस दोस्तों MH CET का रहेगा, है ना। बिल्कुल।
अब जो एग्जामिनेशन है, मोड ऑफ एग्जामिनेशन, तो आपका जो ये एग्जाम है बच्चों MH CET का, ये सीबीटी बेस्ड एग्जाम होगा, मत-, मतलब कि ये ऑनलाइन टेस्ट होगा बच्चों। और इसके अलावा अगर हम बात करें इस, अ, MH CET की, तो अगर इसके फॉर्म ज्यादा फिलअप होते हैं तो ये OMR सीट पर ऑफलाइन एग्जाम भी लिया जा सकता है। तो एग्जाम भले ही ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हमें तो प्रिपरेशन करनी है बच्चों, है ना। ये हमारा पेपर पैटर्न है। अब देखिएगा आपका जो पेपर है वो किसमें आने वाला है बच्चों, इंग्लिश में आएगा। आपका जो पेपर है वो किसमें आएगा, इंग्लिश मीडियम में आपका एग्जाम लगेगा, है ना, बिल्कुल। अब देखिएगा, अब हम बात कर लेते हैं कि सर हम प्रिपरेशन कैसे करें। तो मैं आपको बताता हूं, अगर आप MH CET entrance test की तैयारी करना चाहते हैं तो आप Vijay Education app download करें। महाराष्ट्र के बच्चों के लिए ये ब्रह्मास्त्र 20 बैच है, ये अक्टूबर बैच है बच्चों। इसमें क्लासें 20 अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है। आप आज ही अपना रजिस्ट्रेशन करा लें। आपको अगर अभी आप, आप अगर आज ज्वाइन करते हैं तो ये बैच आपको केवल 790 में मिलेगा और इसके बाद इसकी फीस 990 रहेगी, यानी 990 रुपए। तो 990 रुपए की फीस में आप इस बैच को इजीली ज्वाइन कर पाएंगे। और बच्चों बहुत अच्छी preparation, English, nursing aptitude, physics, chemistry और बायो, ये सभी सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाएंगे। अर्थात महाराष्ट्र के टॉप गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन का आपका जो सपना है बच्चों वो बिल्कुल पूरा हो जाएगा। अब मैं आपको हेल्पलाइन नंबर भी दिखाना चाहूंगा। आप अगर Vijay Education app से ब्रह्मास्त्र बैच को ज्वाइन करके सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो ये हेल्पलाइन नंबर है, आप इस पे कॉल भी कर सकते हैं, nine eight two eight seven two one two two nine, अंठानवे अट्ठाईस बहत्तर बारह उनतीस। इसके बाद है एट थ्री जीरो टू तिरासी जीरो दो उन्नीस तिरानवे चौरानवे। ये आपके नंबर है दोस्तों, आप इन नंबरों पे कॉल भी कर सकते हैं। और ये जो नंबर हैं ये फोन पे और गूगल पे से भी जुड़े हुए हैं। आप इन नंबरों पे ऑनलाइन पेमेंट करवा करके, फोन पे या गूगल पे करवा करके भी अपना बैच चालू करवा सकते हैं। विजय एजुकेशन को आप लैपटॉप में, अपने टैब में, आईफोन में या एंड्रॉइड मोबाइल में किसी में भी यूज कर सकते हैं, है ना बच्चों। अगर आप कंप्यूटर या लैपटॉप में क्लास देखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक बार विजय एजुकेशन टीम को कॉल करना होगा। हमारी टीम आपको वेबसाइट बता देगी और उससे कोर्स कैसे ज्वाइन करना है वो पूरा आपको बता दिया जाएगा। ठीक है बच्चों, बिल्कुल। तो ये पूरा प्रोसीजर रहने वाला है। अब देखिएगा।
और जो आईफोन यूजर है वो भी एक बार जो है टीम विजय को कॉल कर दें। बाकी एंड्रॉइड जो मोबाइल है उस पर आप डायरेक्ट Vijay Education सर्च करिए, ऐप आपको वहां मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करके आप अपना सीधा बैच को बाय करिए और अपनी स्टडी शुरू करिए। ठीक है बच्चों, बिल्कुल। तो ये प्रोसीजर है। अब हम बात कर लेते हैं कि हमारे महाराष्ट्र में जो टॉप कॉलेजेस हैं उनकी लिस्ट एक बार हम देखना चाहेंगे, तो वो भी आप देखिए बच्चों। ये है महाराष्ट्र के बीएससी नर्सिंग के टॉप गवर्नमेंट कॉलेज। सबसे पहला जो गवर्नमेंट कॉलेज है बच्चों वो है हमारा college of nursing grant government medical college sir J J hospital compound Byculla Mumbai. इसके बाद नेक्स्ट है बच्चों आपका बीजे हॉस्पिटल, बीजे हॉस्पिटल ये जयप्रकाश नारायण रोड पुणे। इसके बाद नेक्स्ट है आपका मेरे दोस्तों college of nursing government medical college and hospital Ajni Nagpur. इसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज, ये आपका रहेगा औरंगाबाद में। इसके बाद नेक्स्ट है डॉक्टर शांतराव चावन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट, ये आपका रहेगा वजीराबाद नांदेड़ में। नेक्स्ट है दोस्तों विलासराव देशमुख गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट, ये आपका रहेगा सिविल हॉस्पिटल कैंपस लातूर में। ये बच्चों महाराष्ट्र के टॉप सिक्स गवर्नमेंट कॉलेज हैं, याद रखना है ना। और भी मैं कुछ कॉलेज आपको दिखाना चाहूंगा, इनमें सीट कितनी है ये भी बताई हुई है, इन कॉलेजों की मेल आईडी और हेल्पलाइन नंबर भी साथ में दिए हुए हैं। ठीक है बच्चों, बिल्कुल। अब देखिएगा, मैं आपको एक बार और लिस्ट दिखा दूं जिसमें प्राइवेट कॉलेज भी मैं दिखाना चाहूंगा। प्राइवेट कॉलेज बच्चों टोटल 163 है, 160 बीएससी नर्सिंग के प्राइवेट कॉलेज है। बट बच्चों इन प्राइवेट कॉलेज में भी विदाउट एंट्रेंस एग्जाम आप एडमिशन नहीं ले सकते, आपको MH CET का फॉर्म फिल करना पड़ेगा और ये एग्जाम में अपीयर होना पड़ेगा और एग्जाम को क्वालिफाई करना पड़ेगा। एग्जाम में मिनिमम 40% या 50% मार्क्स लाने पड़ेंगे, तभी बच्चों आप प्राइवेट में जा पाएंगे। यानी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन के लिए भी आपको ये एग्जाम देना कंपलसरी है, डायरेक्ट एडमिशन आप नहीं ले सकते, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज की भी लगभग 85% सीटें इसी काउंसलिंग से भरी जाएगी और 15% सीटें, 15% सीट वो भी जो क्वालिफाई कैंडिडेट है जिन्होंने एग्जाम दिया है उनसे फिल की जाएगी, है ना, बिल्कुल। तो ये पूरा प्रोसीजर मैंने आपको बता दिया है बच्चों। तो देखिएगा बात आपके समझ में आ गई होगी।
MH CET Maharashtra CET BSc nursing के लिए एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करता है। यह एग्जाम आपका कब होगा? मई या जून में होगा। फॉर्म इसके अप्रैल में आएंगे। पहले आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना पड़ेगा, फिर एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। एग्जाम बायो के सभी स्टूडेंट गर्ल्स एंड बॉयज दे सकते हैं, जो अभी ट्वेल्थ में स्टडी कर रहे हैं वो भी, और जिन्होंने ट्वेल्थ बहुत पहले कंप्लीट कर लिया है वो भी, या महाराष्ट्र के स्टूडेंट भी एग्जाम दे सकते हैं, और आउट ऑफ जो महाराष्ट्र हैं, जो अदर स्टेट के कैंडिडेट है, वो भी इस एग्जाम में अपीयर हो सकते हैं, है ना। आपकी मिनिमम एज जो है बच्चों 17 ईयर होनी चाहिए, 17 वर्ष, यानी आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है बच्चों अगर 2007 है तो आप इस एग्जाम में अपीयर हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 2007, 2006, 5, 4, 3, 2, 1 कितनी भी हो आप अपीयर हो सकते हैं, है ना। आपकी मिनिमम जो डेट ऑफ बर्थ है मेरे दोस्तों वो दोस्त 2007, 2008 नहीं होनी चाहिए। 2008 अगर जन्म तिथि है तो आप अपीयर नहीं हो सकते। 2008, 9, 10 इस तरह से, है ना। 2007 या उससे कम डेट ऑफ बर्थ है आप अपीयर हो सकते हैं। इसका मतलब यह है कि आपकी जो मेरे दोस्तों एज है वो मिनिमम 17 साल जो है वो होनी चाहिए 31 दिसंबर 2024 तक, है ना। ये क्राइटेरिया है दोस्तों, 31 दिसंबर, 31 दिसंबर याद रखना दोस्तों। तो यहां पे 31 दिसंबर 2007 तक आपकी अगर एज 17 वर्ष हो रही है तो आप MH CET 2024 का एंट्रेंस एग्जाम दे पाओगे। क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल क्लियर है। तो ये पूरा सिस्टम मैंने आपको बता दिया। फॉर्म फिल करने के लिए डॉक्यूमेंट क्या लगेंगे, तो बच्चों काफी डॉक्यूमेंट है जिनकी जरूरत पड़ेगी, लेकिन मैं दो डॉक्यूमेंट आपको बता देता हूं। एक तो आपके टेंथ की मार्कशीट की फोटोकॉपी, आपका फोटो, आपका मूल निवास यानी डोमिसिल, और अगर आप ओबीसी एससी एसटी से हैं तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट, ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट के लिए ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, आधार की कॉपी, आपका फोटो, ट्वेल्थ की मार्कशीट की फोटोकॉपी। और अगर आप अभी ट्वेल्थ में स्टडी कर रहे हैं तो जब फरवरी में मार्च में आपके ट्वेल्थ के एग्जाम कंप्लीट हो जाएंगे तो एडमिट कार्ड की फोटोकॉपी चलेगी, है ना। बिल्कुल। तो ये सारी डिटेल है बच्चों MH CET के बारे में। तो अगर आप MH CET की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, महाराष्ट्र के गवर्नमेंट या टॉप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आप तुरंत डाउनलोड करें Vijay Education app. ज्यादा जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पे कॉल करें। आज के लिए इतना ही। बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।